नमस्कार, वेल्कम टू आस्ट्रोंगिर आज हम जब टॉपिक के वारें बात करने जा रहे हैं उस टॉपिक का नाम है ग्रेय पंचायद तो ग्रेय पंचायद किसे बोलते हैं जब भी जनम कुणली में किसी भी खाने में पांच ग्रेय इकठे बेठे हूं उसे हम ग्रेय पंचायद बोलते हैं ये ग्रेय पंचायद कब शुब होती है और कब अशुब होती है अब इसे समझते हैं इस ग्रेय पंचायद में जब भी बुद्देव विराजमान हो जाए तो ये ग्रेय पंचायद योक कारक हो जाती है और जब भी इस ग्रह पंचायत में बुद्देव नहीं होते तो ये ग्रह पंचायत आपको हमेशा अशोप परिनाम ही देगी अब हम इसे समझ लेते हैं कि ऐसा क्यूं होता है बुद्देव जब भी ग्रह पंचायत के अंदर होते हैं तो बुद्देव सारे ग्रहों को कहीं न कहीं गुमाते रहते हैं क्योंकि हमें पता है जिस चक्कर पे सारे ग्रह गुमते हैं वो चकर बुद्देव का होता है तो बुद्धदेव के कारण उस गरह पंचायत में लड़ाई नहीं होती और जब भी इस गरह पंचायत से बुद्धदेव बाहर होते हैं तो इस गरह पंचायत के कारण आपके आपस में जो प्लानेट्स हैं वो लड़ते मैं एक example के तोर में आपको समझा देता हूँ आप कोई भी पांच ग्रह ले ले और उनको किसी एक खाने के अंदर रख दे वो कभी भी पांच ग्रह आपस में मित्र नहीं हो सकते उन में से कोई एक हमेशा शत्रू निकल ही आएगा इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखे इसलिए ग्रह पंचायत के वक्त बुद्देव ग्रह पंचायत में अगर होते हैं तो ग्रह पंचायत बुद्देव के कारण शुब हो जाती है क्योंकि बुद्ध देव सारे ग्रहों को कहीं न कहीं अपने चक्कर में घुमाते रहते हैं और बुद्ध देव अपना कार्य असानी से कर लेते हैं अब इस बुद्ध देव के कारण हमें बहुत सारी चीजें शुब मिलती है और कैसे मिलती है आज हम वो बात समझते तो आज मैं आपको बताऊंगा बुद्ध के भेद के बारे में ये बुद्ध का सबसे interesting concept है लाल किताब में अगर आपको बुद्ध का भेद समझ आ गया तो आप लाल किताब में बुद्ध को decode अराम से कर सकते हो क्योंकि लाल किताब में इ चीज लिखी गई है कि आप सारे गरहों को कही न कहीं judge कर सकते हो लेकिन बुद्ध को कभी भी judge नहीं कर सकते कि वो अच्छा है बुरा है क्योंकि बुद्ध देव जिसके भी साथ बैटते हैं उसकी सारी चीजे अपने अंदर ले लेते हैं और उसके तोर पर बिहेव करने लग जाते हैं तो बुद्ध के भेज से आपको समझा जाएगा कि आपकी जनमकुली में बुद्ध किस घ्रह के हिसाब से अपनी चाल चल रहा है क्योंकि बुद्ध देव कभी भी अपना दिमाख खुद नहीं लगाते क्योंकि बुद्ध देव हम पता है कि बुद्ध देव बच्चे हैं और बुद्ध देव हमेशा किसी ना किसी चीज या किसी ना किसी प्लानेट को अडॉप्ट करते हैं अपनी नेचर के अंदर तो इस ग्रह पंचायत के वक्त भी बुद्धिव किसकी तरह अपने चाल चल रहे हैं इस चीज को डिकोड करने में बुद्ध के भेद से बढ़िया कोई चीज नहीं है आज हम समझते हैं बुद्ध का भेद तो बुद्ध के भेद क्या है आपका बुद्ध जो जनम कुली में वो किस तरह से भीएव कर रहा है या किस प्लानेट की तरह भीएव कर रहा है बुद्ध के भेद से आप पता निकाल सकते हैं अब बुद्ध के भेद for an example हम जनम कुल्ली के तोर पर सीखते हैं कि बुद्ध का भेत निकालते कैसे तो ये जनम कुल्ली है किसी व्यक्ति की इनके राहु देव second house में इससे पहले मैं आपको एक चीज समझा दूँ मैंने starting में आपको कुछ numbers बताये थे planets के जिससे सूरिया देव का 9 होता है चंदर देव का 8 होता है मंगल देव का 5 होता है शुकर देव का 7 होता है ब्रसपती देव का 6 होता है बुद्ध देव का 4 होता है शैनी देव का 3 होता है राहु देव का 2 होता है और केतु देव का 1 होता है ये टककर के वक्त भी same powers हैं और इनकी ये चीज ध्यान में रखे अब ये चीज आपको समझ लेनी है कि इनके numbers क्या है सूरिया देव का number क्या है, चंदर देव का number क्या है ये चीज सबसे पहले अपने ध्यान में रख ले और pen copy ज़रूर ले ले वरना calculation mistakes इसमें हमेशा हुई ही जाती है अगर ये calculation mistake अगर हो गई तो answer सही नहीं आने वाला है बुझ देव किसकी तरह behave कर रहे है ये आपको कभी जिंदगी में पता ही नहीं चलेगा इसलिए calculation mistakes नहीं होनी चाहिए इसमें साथे साथ ये number ज़रूर याद रखे तो राहुदेव second house में बैठे पहली बात तो ये निकलता किसे ये निकलता इस तरह है कि राहुदेव का number है 2 और house number जिस खाना number में वो बैठे है वो भी है 2 तो राहुदेव का number multiply by जिस house में बैठे means 2 into 2 is 4 तो ये लिख ले कि राहुदेव का number आया 4 इसके बाद आप plus करें फिर सूरिया देव का number निकालते है सूरिया देव बैठे है खाना number 3 में खाना number 3 multiply by 9 is 27 तो 4 plus 27 इसके बाद हम निकालते हैं बुद्देव का तो बुद्देव का जो number है वो है 4 और बैठे है खाना number 3 में तो 4 into 3 is 12 वो भी लिख ले इसके बाद हम बात करते हैं ब्रस्पती देव की तो ब्रस्पती देव का number है 6 खाना number 4 में बैठे है तो 6 multiply by 4 is 24 ये भी लिख ले इसके बाद हम बात करते हैं खाना number 5 में बैठे हैं मंगल देव, मंगल देव का नंबर है 5 5 multiply by 5 is 25, ये भी लिखे हैं इसके बाद हम बात करते हैं शुकर देव की, तो शुकर देव का नंबर है 7, 7 multiply by 5 is 35, ये भी लिखे इसके बाद हम बात करते है चंदर देव की, तो चंदर देव का नंबर है 8, 8 multiply by igkeit's. Southwest शुर्टि येट इसे भी आप प्लस कर लें इसके बाद हम बात करते हैं राहु देट की तो केतु देट बैठे हैं खान नमबर आठ में तो कहना नमबर आठ मायटी बलाइब इण जो की केतु देव का नमबर है तो एट इसे भी लिखे इसके बाद हम बात करते हैं 219 जो आपका सम आए या आपका कोई भी अपनी कुल्ली बे आप अपलाए करें जो भी आपका सम आएगा उसको divided by 9 गढ़ दें तो आपके पास जो नंबर आएगा वो आएगा 24 point something 333 अब ये 33 क्या है ये आपका remainder बच गया है 3 अब ये जो 3 remainder बचा है आपका 3 नंबर किसका था शनी देव का तो इस जनम कुल्ली में बुद्ध किस तरह भी एव कर रहे है वो कर रहे है शनी देव की तरह भी अब बुद्ध चाल कैसे चलेंगे शनी देव के अकॉर्डिंगली चाल चलेंगे बुद्ध भी एव कैसा कर रह है शनी देव के अकॉर्डिंगली बिएव कर रहे है इस व्यक्ति को किस लाइन में जाना चाहिए इस व्यक्ति की जो लाइन होनी चाहिए वो होनी चाहिए शनी से related line और ऐसा व्यक्ति काम भी कहीं न कहीं शनी से related line में भी करे два ऐसे व्यक्ति का दिमाग जातर शनी की लाइनों में ही चलता है और शनी के विचारों पर ही चलता है means आपकी बुद्धी कैसी है न यह बुद्ध का भेद आपको बता देगा कि इस व्यक्ति की चल रहा है ये एक ऐसा concept है जिसको आप बुद्ध को decode अराम से कर सकते हो और ये बुद्ध का भेद बहुत सारे लोगों में बहुत सारी किताबों में कोई भी आपको अच्छी तरह नहीं समझाएगा आज मैंने बिल्खुल ही सरल तरीके में बुद्ध का भेद आपको बताए और ये बुद्ध का भेद ध्यान रखें ये आप हर जनम कुल्डी में apply करके देखिए आपका बुद्ध का भेद कभी भी गलत नहीं आएगा लेकिन कंडिशन वन आपकी कुल्डी जो होनी चाहिए वो शोध होनी चाहिए अगर आपकी कुल्डी शोध नहीं तो ये बुद्ध का भेद भी कहीं न गहीं गलत आएगा जिस हिसाब से आपके planets naturally बैठे है means degree wise जब चेक करते हो आप कुल्डी शोध करते हुए उस हिसाब से जहां बैठे हैं उस हिसाब से जब आप बुद्ध का भेद निकालते हो तो वो बुद्ध का भेद एकदम accuracy के साथ आपका apply होगा इस चीज का सदैव ध्यान रखें तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद